पैगंबर मोहम्मद पर विवादित बयान देने वाली नुपुर शर्मा का विरोध थमता नजर नहीं आ रहा। उनकी मुश्किलें दिन पे दिन बढ़ती चली जा रही हैं। भाजपा प्रवक्ता नुपुर शर्मा और नवीन कुमार जिंदल के द्वारा हाल ही में दिए गए पैगंबर मोहम्मद के बारे में अभद्र और अपमानजनक टिप्पणी के खिलाफ चल रहे विरोध प्रदर्शन का दौर लगातार बढ़ता जा रहा है और व्यापक स्तर पर पहुँचता जा रहा है। एक तरफ वो लोग हैं जो पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल करते हैं और उन्हें राज्य की पुलिस सुरक्षा प्रदान कर रही है, सरकार उन पर चुप्पी साधे बैठी है। वहीं दूसरी तरफ देश भर के सैकड़ों मुसलमान जो अपने नबी की शान के लिए, उनके अपमान के लिए न्याय की मांग कर रहे हैं, उन पर अनगिनत मुकदमे दर्ज किए जाते हैं, उन्हें झूठे आरोपों में गिरफ्तार किया जाता है, उन पर गोलियाँ चलाई जाती है, उन पर लाठियाँ चटकाई जा रही है, जिसको लेकर के देश के मुसलमानों का गुस्सा अब और भी ज्यादा उबलता हुआ नजर आ रहा है और प्रदर्शन का दौर और भी तेज होता जा रहा है। बीते दिन जुम्मे की नमाज के बाद हुए विरोध प्रदर्शन के बाद अब एक बार फिर बरेली के मुस्लिम संगठनों ने 17 जून को एक बड़े प्रदर्शन का ऐलान किया है। इस ऐलान ने मोदी सरकार को पूरी तरीके से हिला कर रख दिया। आपको बता दें कि बरेली में मुस्लिम संगठन के अध्यक्ष तौकीर रजा खान ने 17 जून को जुम्मे की नमाज के बाद विरोध प्रदर्शन करने का ऐलान किया। इससे पहले 10 जून को भी मौलाना तौकीर रजा खान ने प्रदर्शन का ऐलान किया था, लेकिन बाद में उन्होंने देश के हिंदुओं के लिए इस प्लान को स्थगित कर दिया। उन्होंने हिंदुओं के गंगा स्नान और बरेली में हिंदू पूजा के लिए लगने वाले चौबारी मेले के चलते इसे स्थगित किया था। लेकिन अब एक बार फिर से बरेली में मौलाना तौकीर रजा खान ने 17 जून को प्रदर्शन करने का ऐलान किया। आपको बता दें कि यह विरोध प्रदर्शन जुम्मे की नमाज के बाद होगा। इसमें महिलाओं और बच्चे भी शामिल होने को हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी के विश्व गुरु बनने का सपना देख रहे और नेता प्रवक्ता, यहां तक कि गोदी मीडिया भी उनकी इस छवि को चमकाने में दिन रात लगे रहते हैं। इसके अलावा भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए तमाम हिंदू संगठन एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं, जिससे आज देश में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। इनके जुबान कुछ ज्यादा ही बेलगाम हो चुके हैं, जिसे मोदी सरकार कंट्रोल करने के बजाय खुला छोड़ देती है और उसी के नतीजे हैं आज के देश में ऐसे हालात उत्पन्न हो गए हैं। हर दिन हिंसा, पत्थरबाजी, मुस्लिमों की लिंचिंग, दरगाह मस्जिद पर हमला आम बात सी हो गई है इस देश में। और उसके बाद बीजेपी की प्रवक्ता नुपुर शर्मा का पैगंबर पर दिए विवादित बयान ने माहौल ऐसा बिगाड़ा कि कई राज्यों में अल्पसंख्यक समुदायों ने इसका विरोध किया तो उन्हें इस तरीके से प्रताड़ित किया गया। बीते दिन जुम्मे की नमाज के बाद दिल्ली के जामा मस्जिद से लेकर के यूपी के अलीगढ़, प्रयागराज में जमकर बवाल हुआ, जिस पर एक तरफा कार्रवाई करते हुए यूपी पुलिस ने कहीं मुस्लिमों के घरों पर बुलडोजर चलाकर धराशायी किया तो कहीं मुस्लिम युवाओं को थाने में डालकर बेरहमी से पीटा गया, कहीं फायरिंग करके उनकी हत्या कर दी गई। लेकिन ये विवाद अब भी थमता नजर नहीं आ रहा भारत में मुस्लिम समुदाय के साथ साथ दुनिया भर के मुस्लिम देशों में इसकी कड़ी निंदा की गई और नुपुर शर्मा पर सख्त कार्रवाई की मांग लगातार उठाई जा रही है। इसको लेकर के प्रदर्शन किया जा रहा है। अब इसी कड़ी में बरेली के मौलाना तौकीर रजा खान ने आने वाले जुम्मे की यानी कि 17 जून को धरना प्रदर्शन करने का ऐलान किया। ये विरोध प्रदर्शन जुम्मे की नमाज के बाद किया जाएगा। इसमें महिलाएँ और बच्चे भी शामिल होंगे। उनकी साफ मांग है कि नबी की शान में अपमान करने पर नुपुर शर्मा पर कड़ा रुख अपनाते हुए उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। और इसको लेकर के इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल प्रमुख तौकीर रजा खान ने नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी नहीं हुई तो 17 जून को बरेली में सामूहिक विरोध प्रदर्शन करने का ऐलान किया। उन्होंने लोगों से विरोध में शामिल होने की अपील की है। तौकीर रजा ने कहा है कि शुक्रवार को जुम्मे की नमाज के बाद ये प्रदर्शन किया जाएगा और इसमें बड़ी संख्या में लोग, यहाँ तक कि महिलाएँ और बच्चे भी शामिल होंगे। पैगंबर मोहम्मद के अपमान पर भाजपा की प्रवक्ता नुपुर शर्मा को सिर्फ पार्टी से निलंबित कर देना ही उचित दंड नहीं कहा जा सकता, इसलिए मोहम्मद साहब का सवाल ज़्यादा उछल रहा है। इसे अमेरिका का भी सपोर्ट मिल रहा है और देश के मुसलमान भी अपने नबी के अपमान पर माफ़ी की मांग कर रहे हैं। लेकिन आज जब उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, रांची से लेकर के कोलकाता तक आस्था का सवाल गूंज रहा है, तब उसे बंदूक के साए में ये सरकार दबाने की कोशिश कर रही है। मुसलमानों के प्रति भाजपा आरएसएस की बेतुकी नफरत अब देश के लिए नासुर बन रही है।